हेलो, मैं साक्षी तिवारी आप सबका स्वागत करती हूँ ग्रेट ऑनलाइन ACADEMY में। मैं आपको यहाँ पर बताने वाली हूँ एक नए नोटिफिकेशन के बारे में जो कि आया है Indian post payment, Indian post office से, या फिर हम कह सकते हैं भारतीय डाक। मतलब ये जो जॉब है ये है पोस्ट ऑफिस की जॉब, और किस चीज़ की जॉब है, ये है India post circle GDS recruitment. GDS होता है हमारा, तो हम सबसे पहले पढ़ेंगे ग्रामीण डाक सेवक। मतलब जो आपने देखा होगा कि जो हमारी पोस्ट ऑफिस पोस्टमैन हम कह सकते हैं इसको इंग्लिश में यदि हम बात करते हैं कि जो भी पोस्टमैन की जो भर्ती है उसकी ये रिक्रूटमेंट है और उसके लिए ये नोटिफिकेशन आया है और उसमें बहुत सारी पोस्ट है। पोस्ट है टोटल हमारी ऑल ओवर द इंडिया यदि हम देखते हैं तो ये है 38,926, ये हमारी टोटल पोस्ट है और ये सारे सर्कल्स में अलग-अलग होंगी। अब इस पे क्या होता है, ये जो selection process होता है ये होता है हमारा मेरिट बेस पे कि आपका मेरिट बेस क्या होता है और इस जॉब्स के फायदे क्या-क्या हैं, मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ। ये वैसे तो बहुत छोटे लेवल की जॉब है, लेकिन जब आपके हाथ में कोई भी जॉब नहीं होती है ना, उस टाइम पे ये जॉब बहुत महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है और इसमें जो आपको सैलरी मिलती है वो मिलती है 12,000 और 10,000। इसके अलावा आप क्या कर सकते हो इस जॉब के साथ, एक जो सबसे बड़ा बेनिफिट है कि आप इस जॉब के साथ एक जॉब ले लो अपने हाथ में कि हाँ मेरे पास एक जॉब है ये, और बाकी सारी चीज़ों की तैयारी कर सकते हो। इस जॉब में जो रिक्रूटमेंट होती है बेसिकली वो होती है कि आपको लोकल लैंग्वेज आनी पड़े चाहिए, वही आपको जॉब मिलती है। अब मैं यहाँ पर बात करने वाली हूँ वैकेंसीज की। तो वैकेंसीज में मैं बात करूंगी कि जो वैकेंसीज हैं वो हमारी है लोकल लैंग्वेज के बेसिस पे, कि जैसे उत्तर प्रदेश है वहाँ की लोकल लैंग्वेज हिंदी है और वहाँ पर जो वैकेंसीज हैं वो हैं 2519। उत्तराखंड की बात करेंगे तो उत्तराखंड की भी लोकल लैंग्वेज हिंदी माना गया है और उसमें जो है हमारी 353 पोस्ट है। बिहार हिंदी 990 पोस्ट है, छत्तीसगढ़ हिंदी 1253 पोस्ट है, मतलब 1253 है। छत्तीसगढ़ डिस्ट्रिक्ट जो स्टेट जो है वो वैसे तो छोटा है, लेकिन यदि पोस्ट वाइज हम देखें एज कंपेयर टू यदि हम बिहार से कंपेयर करते हैं तो इसमें बहुत ज्यादा पोस्ट है फिलहाल। दिल्ली अगेन हिंदी एंड 60 पोस्ट है, राजस्थान हिंदी 2390, हरियाणा हिंदी 921, हिमाचल प्रदेश हिंदी 1007, जम्मू एंड कश्मीर हिंदी उर्दू। जम्मू एंड कश्मीर में आपको दो लैंग्वेज चाहिए, वो है हिंदी और उर्दू, 265 पोस्ट है। झारखंड हिंदी 610, मध्य प्रदेश हिंदी चार हजार चौहत्तर। सबसे ज्यादा पोस्ट हैं जो मध्य प्रदेश में है चार हजार चौहत्तर। इससे ज्यादा पोस्ट मुझे कहीं भी नहीं दिख रही है। सिर्फ एक जो हमारा है तेलंगाना में है, वो है आपका, sorry not Telangana, it's in Tamil Nadu. Tamil Nadu में तमिल, और 4310 है। लेकिन आप ये सोचो मध्य प्रदेश एक हिंदी स्टेट है और हिंदी स्टेट में इतनी सारी पोस्ट मिल रही है। जैसे कि तमिलनाडु में तो आपका लैंग्वेज बैरियर आ जाएगा कि आपको तमिल आनी चाहिए, तो सारे लोग जो होंगे उनको तमिल नहीं आती, क्योंकि ये जो प्रोसेस होती है ना इनके सिलेक्शन की, वो होती है मेरिट बेस्ड कि आपके नंबर कितने हैं। अब हम बात करते हैं कि मिनिमम एज लिमिट क्या है। मिनिमम आपकी 18 होनी चाहिए, मैक्सिमम 40 होनी चाहिए। और age relaxation extra as per Indian post GDS recruitment के अकॉर्डिंग भी मिलेगा। तो हम देख लेते हैं कि क्या मिलेगा। शेड्यूल कास्ट और एस सी एस टी वाले जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए 5 ईयर का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। वैसे मुझे एज रिलैक्सेशन की कोई जरूरत नहीं लग रही है। Back OBC 3 years, economical weaker section के लिए कोई भी एज रिलैक्सेशन नहीं दिया है, उनके लिए डायरेक्ट वही है जो जनरल कैंडिडेट्स के लिए है। Person with disability PWD 10 years, person with disability plus OBC 13 years, मतलब कोई ऐसा कैंडिडेट है जो मतलब उसको कोई भी डिसेबिलिटी है और वो एबीसी कैंडिडेट ओबीसी कैंडिडेट है, तो उसके लिए हमें कितना रिलैक्सेशन मिल रहा है, 13 ईयर का। और person with disability S C S T candidates है तो he is getting reservation, sorry age relaxation of 15 year, means till the age of 55 you can fill the form. Next हम बात कर लेते हैं कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। Candidate should pass the 10th class, compulsory knowledge of local language. अब ये जो लोकल लैंग्वेज का टेस्ट होगा ना, ये आपका लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट जरूर होता है ऐसे एग्जाम में जहां भी लोकल लैंग्वेज की नीड होती है। और सबसे ज्यादा ये टेस्ट करते हैं कि आपने वो लैंग्वेज जो पर्टिकुलर लैंग्वेज मांगी गई है या जिसकी रिक्वायरमेंट है, आपने अपने 10th क्लास में पढ़ी हुई होनी चाहिए। मीन्स आपके पास बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर का भी नॉलेज, बेसिक बेसिक नॉलेज होना चाहिए जितना आता है। नॉलेज ऑफ साइकिलिंग, बिकॉज जो ऐसा आज भी समझा जाता है कि जो पोस्ट मास्टर है या डाक सेवक है या जो भी इस टाइप की जॉब होती है वो आपका पोस्ट लेकर कैसे जाएगा, साइकिल से जाएगा, इसलिए नॉलेज ऑफ साइकिलिंग मांगा गया है। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि selection process क्या होगा। Selection will be made as per the system generated merit list based on the merit position of the candidate and preference of the post submitted. मतलब यहाँ पे ये जो दो पोस्ट हैं उनमें से जो भी आपने प्रेफरेंस डाला है उस पर, और दूसरी चीज आपका क्या दिया देखा जाएगा कि आपका मेरिट बेसिस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। अब हम बात करते हैं notice for document verification will be sent only to the most suitable candidate for the post based on the merit preferences. अब ये होगा कि जब इसमें 10th क्लास मांगा है तो डेफिनेटली आपके 10th के परसेंटेज देखे जाएँगे। तो जो भी सबसे ज्यादा मैक्सिमम, जैसे आपके पास 4000 पोस्ट है, या इसमें क्या होगा स्टेट के अलावा आपके डिस्ट्रिक्ट वाइज पोस्ट बटेंगे। फिर जब भी आपका पोस्ट, ऐसे कोई पोस्ट आता है तो उसमें डिस्ट्रिक्ट फिर ब्लॉक इन सब पे आता है। तो जैसे हम बात करते हैं कि किसी एक पर्टिकुलर ब्लॉक की बात करते हैं, उस ब्लॉक में क्या होगा कि जो 10th के स्टूडेंट, जिसने भी ये फॉर्म भरा, जिसको नीड है, उसने ये फॉर्म भरा, उसके बाद देखा जाएगा कि किसी के 80% है और किसी के 75% है। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो नोटिस भेजा जाएगा वो पोस्ट ऑफिस से ही भेजा जाएगा और 80 वाले को भेजा जाएगा। The candidate has to come along with original document, stand on set of photocopy for submission. Adequate time will be given to select candidate to report with original certification for verification. मतलब क्या है कि कैंडिडेट्स को जब भी टाइम दिया जाएगा, जब भी उनको बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, तो अपने document stand one set of photocopy submission करना पड़े for application with the mark. Their total mark will be worked by taking into account mark obtained compulsory and elective optional subject other than extra subject. अब आपके क्या है, जैसे आपको ग्रेड ए वन मिला है और 10 पॉइंटर है आपका, तो आपको मल्टीप्लिकेशन फैक्टर 9.5, ऐसे आपके जो जो भी रहेंगे ना, मतलब ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में दिया है। A one is highest, A two is second highest, V one is third highest. ये आपका selection process है, टोटल मेरिट बेस्ड सिलेक्शन होता है। अब हम बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो जो डेट्स हैं इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन बिगिन, ये हमारा कब से हो रहा है, 2/5/2022 से हो रहा है। लास्ट डेट टू अप्लाई कब हो रहा है हमारा, 5/6/2022 को। पे एग्जाम फीस भी हमें 5/6 तक करना है। और मेरिट लिस्ट जो रिजल्ट रहेगा वो तो वो डायरेक्टली जिन जिन को बुलाना होगा उनको, जो भी मेरिट में सबसे ज्यादा क्वालिफाई कर रहा होगा वो उनको बुलाएँगे और ले लेंगे। अब हम देखेंगे कि जनरल कैंडिडेट और ओबीसी के लिए जो एप्लीकेशन फीस है वो 100 रुपए है। एससी एसटी कैंडिडेट्स और पीएच कैंडिडेट्स के लिए कोई भी फीस नहीं है। ऑल द कैटेगरी फीमेल, जो भी फीमेल है सारी वो एग्जेम्प्टेड है इस फीस के लिए। अब आप ये देख रहे हो ना, ऑल द कैटेगरी फीमेल्स के लिए भी अलाउड हुआ। पहले ये एक ऐसी जॉब होती थी जिसमें फीमेल्स के लिए अलाउड नहीं होता था, मीन्स वो कम ही लोग करते थे इसमें अप्लाई, लेकिन अब आप कर सकते हो। India is changing. Pay the exam fees through India Post e challan, submit to the nearest head post office और जीपीओ। मतलब ये है कि आपको डायरेक्ट ऐसे ऑनलाइन पेमेंट नहीं करना है, आपको क्या करना है, exam fees through Indian post e challan ही सबमिट करना है आपके नियरेस्ट जो भी आपका पोस्ट ऑफिस है वहां पे। थैंक यू। मुझे लगता है ये आपको समझ में आया होगा इस एप्लीकेशन के बारे में कि आपको कैसे फिल करना है। आपको मैं और भी ऐसे एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में बताती रहूंगी और नोटिफिकेशन के बारे में बताती रहूंगी। Please like and subscribe my channel Great Online Academy. Thank you very much.